नमस्कार दोस्तों, स्वागत है, आप सभी का हमारे इस चैनल धुरूव क्रियेशन पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं, तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, सुख और दुख मनुष्य के जीवन का अविभाज्य अंग है। मनुष्य सुख सम्रिध्य, एश्वर्य को पाने के लिए कठोर परिश्रम करता है, लेकिन कई बार निष्ठा और लगन से कार्य करने के बाद भी व्यक्ती को उचित लाभ नहीं मिल पाता है। असफलता का असर घर के माहौल पर भी पढ़ने लगता है। वाद विवाद, कलेशकलह बढ़ जाते हैं। परियाप्त धन की प्राप्ती ना होने से घर में आर्थिक संकट पैदा होने लगते है। पैसों की किलत का असर मानसिक स्वास्थ्य पर पढ़ता है और रिष्टों में खटास आने लगती है। इससे घर में और समाज में व्यक्ति के मानसमान में कमी आती है। ऐसी चिंतापूर्ण स्थिती का कारण आपके घर में मौझूद नकारात्मक उर्जा हो सकती है। घर में नकारात्मक उर्जा का प्रवाह बरहाने से कई तरह की परेशानियां ल करने के लिए कुछ खास उपाय आप कर सकते हैं। लेकिन सही उपायों के बारे में जानना बहुत जरूरी है। बिहस्पती को प्रसंद करके सुखमे जीवन, समपन्नता, मान-सम्मान, आधि की प्राप्ति की जा सकती है। बिहस्पती को नवग्रहों में गुरु की प्रिहस्पती होने के कारण इसका प्रभाव बहुत ही व्यापक और विराठ होता है। जिवन की तमाम समस्याओं को दूर किया जा सकता है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा। दोस्तों गुरुवार का दिन भगवान श्रीहरी विष्णू को समर्पित होता है। भगवान विष्णू इस स्रिष्ट के तारण हार है। भगवान विष्णू की प्रियवस्तूओं में से एक है हल्दी। भगवान विष्णू जी को प्रसन्न करने के लिए गुरुवार के दिन पीले वस्त्र पहन कर उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। भगवान विष्णू की पूजा में हल्दी का प्रयोक जरूर करें। हल्दी से उनका तिलक करें। उन्हें पीले फूल और फलों का भोग लगाएं। कभी अकेले भगवान श्री हरी की पूजा ना करें, साथ में मान लक्ष्मी की भी पूजा करें, पूजा में बेलपत्र मान लक्ष्मी के चरणों में जरूर अर्पित करें, इससे आपको पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होकर जीवन में कभी किसी चीज की कमी नहीं होगी, यश, कीर्थी, मान सम्मान में वृद्धि होगी पूजा के समय अपनी कलाई में या कंठ पर हल्दी का छोटा सा टीका लगाना ब्रिस्पती की कृपद्रिष्टी पाने में मददगार होता है गुरुवार के दिन नहाने के पानी में दो चुटकी हल्दी डाल कर सनान किया जाए तो ब्रिस्पती की स्थिती मजबूत होकर विवाह संबंधित समस्याएं दूर होती है इससे नौकरी व्यवसाय में सफलता भी प्राप्त होती है सनान करने के बाद सबसे पहले सूर्य भगवान को एक लोटा जल अर्पित करें इस जल में एक चुटकी हल्दी डाल कर अर्पित करेंगे तो आपका गुरु बहतर होता है और जीवन सुख मै तरीके से गुजरता है इससे पहले भी हम बता चुके हैं कि गुरुवार के दिन घर में पोच्छा नहीं लगाना चाहिए लेकिन गुरुवार के दिन जाडु लगाने के बाद पानी में एक छुटकी हल्दी डाल कर उस पानी पूरे घर में छिड़काव कर दे तो घर शुद्ध हो जाएगा नित्य भगवान श्री हरी विष्णु की पूजा के बाद हल्दी और चंदन का तिलक अपने मस्तक पर लगा लें किसी भी शुबकार्य हेतु घर से निकलते समय इस उपाय को अवश्य करें उस कार्य में सफलता अवश्य मिलेगी घर की आर्थिक समस्याओं को दूर करने हेतु भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए हर गुरुवार को हाथ में हल्दी और अक्षत लेकर ईश्वर के प्रति सच्चा श्रधा भाव रखते हुए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें आपको आर्थिक संकटों से मुक्ति मिलेगी ही मिलेगी आपके सभी कार्य निर्विग्न तरीके से पूर्ण होते नजर आएंगे वास्तुदोष की आशंका होने पर हर गुरुवार के दिन अपने कमरों के कोनों में हल्दी को छिड़कें इससे वास्तुदोष दूर होता है घर के आहाते की सामने वाली दीवार पर हल्दी से एक रेखा बना दें तो इससे नकारात्म कूर्जा घर में प्रवेश नहीं करती है इसके साथ ही हर गुरुवार के दिन सुबह घर के मुख्य द्वार पर बाहर की तरफ से हल्दी से स्वास्थिक का चिन्ध बनाएं या फिर थोड़े से चावल गीले करके उसमें हल्दी मिला लें और और इससे घर के मुख्य दर्वाजे पर स्वास्थिक बनाएं ज्योतिश में इस मांगलिक चिहन को प्रतिष्ठा, मान-सम्मान, संपन्नता और प्रगति का प्रतीक माना गया है। ये आपके घर में आने वाली नकारात्मक उर्जा को सोख लेगा। स्वास्तिक के प्रयोग से धन्विद्धी, ग्रह शांती, वास्तुदोष, निवारन और चिन्ताओं से मुक्ति मिलती है। क्यों के जीवन में विवाह संबंधित समस्याएं आती है। कभी कुछ छोटे-मोटे कारणों या विघ्णों के कारण विवाह होने में अडचने आनी लगती है। ऐसे में आप तुलसी के पत्ते पर हल्दी लगाकर श्री हरी विष्णु भी नहीं रख पाते हैं। लेकिन गुरुवार के दिन कुछ चीजों से परहेज जरूर करें। गुरुवार के दिन सात्विक भोजन ही करें। मांस मदिरा लहसुन प्याज का सेवन न करें। गुरुवार के दिन पीले वस्त्र पहनना शुभ माना जाता है। इस दिन पू लाल वस्त्र क्रोध को बढ़ावा देता है व्यक्ति को उत्तेजित कर देता है तो इन चीजों से बचें गुरुवार के दिन भूल से भी किसी को पैसे उधार ना दें जहां तक हो सकें गुरुवार के दिन पैसों की लेंदेन से बचें गुरुवार को शाम के समय जब आप दिया बाती करेंगे तो उस समय दीपक में दो लॉंग डाल कर जलाईए और गुरुवार शुक्रवार दोनों दिन घी का ही दीपक जलाएं इससे मा लक्षमी कृपा बरसाती है गुरुवार के दिन हल्दी का दान करने से सेहत से जुड़ी परेशानियां दूर होती हैं रोज महसूस हो रहा है कि किस्मत ही साथ छोड़ चुकी है तो ऐसे में हर गुरुवार को श्री हरी विष्णुजी को हल्दी का तिलक लगाएं और ओ मैन क्लीन ब्रहस पतये नम इस मंत्र का कम से कम 108 बार जाब करें यकीन मानिये इस से सोई हुई किस्मत भी जाग जाती है मुष्पति की स्थिती मजबूत होती है दोस्तों कोई कितना भी कहें पैसा क्या चीज है कोई भी कमा सकता है लेकिन वास्तविक जीवन की बातों पर आएंगे तो अनुभव यहीं होता है कि जीवन की सबसे बड़ी समस्या होती है धन की कमी आज के दिनों में परियाप्त धन के बिना जीवन यापन असंभव हैं। आपने भी अनुभव किया होगा। ऐसे में एक लाल मौली धागे में एक हल्दी की गांठ को बांध ले। इसे भगवान श्री हरी विश्णुजी के चरणों में रख दें। विश्णुजी से धन की मुश्किलें दूर करने की प्र कोटा सा उपाए। किसी भी गुरुवार के दिन आप एक कागज लेकर उसमें एक छुटकी हल्दी डाल दें। उसकी पूडिया बना लें और भगवान विश्णु और मा लक्ष्मी को प्रणाम करके आपके घर में उनकी जो तस्वीर या मूर्ती है उसके पीछे छिपा कर रख दे। धन संबध ही परेशानी हो, शादी विवाह की समस्या हो, वास्तु वाहन को लेकर कोई मन्शा हो, उसको पूर्ण करने की प्रार्थना करें। जल्द ही आपकी मनो काम ना पूर्ण हो जाएगी। जब आपकी इच्छा पूरी हो जाए, कब इस हल्दी को आप जाहेंगे दोस्तों, ग्रहों की स्थिती और उनके परिणाम तो बदलते ही रहेंगे। उनकी स्थिती आपके लिए कभी शुब होगी, तो कभी अशुब परिणाम देगी। लेकिन आप अगर ये उपाए नित्य रूप से करते रहेंगे, तो संकट आपको छू नहीं अपने उपर गुरु के प्रभाव को शुब फलदाई बना लें। उसका पूरा लाब जिन्दगी भर आपको मिलता रहेगा। आशा करते हैं ब्रहस्पतिवार को किये जाने वाले हल्दी के उपायों से जुड़ी ये जानकारी आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। आ आज के लिए बस इतना ही।